नमस्कार प्रिय साथियों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा विषय है शनि राशि परिवर्तन दो हज़ार बाईस। उनतीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को शनिदेव राशि परिवर्तन करके तीस साल बाद अपनी सबसे प्रिय राशि कुंभ राशि में जाएंगे। साथियों, पूरे ढाई साल तक यहाँ पर शनिदेव रहेंगे। यहाँ पर छह राशियों का बहुत बड़े स्तर का राजयोग बनेगा। लेकिन आज का हमारा विषय है वृषभ एवं मिथुन लगन राशि वाले जातकों के लिए यह गोचर कैसा रहेगा, किस प्रकार की घटनाएं इन ढाई सालों में आपके जीवन में घटेंगी और आपको ऐसे क्या खास उपाय करने हैं जिससे आप इस जो गोचर काल है शनिदेव का, यह आपके लिए बेहतर हो सके। लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आप स्क्रीन। सबसे पहले बात करते हैं वृषभ लगन एवं राशि वाले जातकों के विषय में। वृषभ लगन से शनिदेव नौवें और दसवें घर के स्वामी होते हैं। साथियों, नौवां घर धर्म और भाग्य का होता है, दसवां घर कर्म और भाग्य का होता है। कुल मिलाकर के आपकी जन्म कुंडली में सबसे ज़्यादा राजयोग कारक शनि होते हैं। शनि यहाँ पर आपके कर्म स्थान में विचरण करेंगे। आप राजनीति में है तो मंत्री पद की प्राप्ति का योग बनेगा, सरकारी नौकरी में है तो उच्च पद की प्राप्ति का योग बनेगा। साथियों, दसवां घर कर्म स्थान होता है। आप व्यापारी हैं तो आप अपने काम को दो गुना, चार गुना, दस गुना तक फैला सकते हैं। उसी तरह का आपको वातावरण मिलेगा, आपको नए नए दोस्त मिलेंगे, नए नए मित्र आपको मिलेंगे जिनसे आपको आपका काम आगे बढ़ाने के लिए सहायता मिलेगी। आपके अटके हुए लटके हुए जितने भी काम हैं पहले से, सारे के सारे काम बहुत तेज़ी से रनिंग में आ जाएंगे। यदि आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव अति बाल्य, अतिवृद्ध या मृत अवस्था में है तो इस गोचर का जो फल है वह आपको कुछ कम प्राप्त होगा। लेकिन यदि आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव की स्थिति मजबूत है, युवा अवस्था में है और योग कारक की स्थिति में है तो तो निश्चित रूप से करोड़ों का योग आपका इन ढाई सालों में बनेगा। यहाँ से शनि की जो दृष्टि है वह आपके बारहवें स्थान पर रहेगी। स्थान वृद्धि करो शनि, लेकिन शनि की जो दृष्टि है विध्वंसक होती है, डिजास्टर होती है, डिस्ट्रॉय करती है।
तो लंबी यात्रा से परहेज करें। दाईं आंख में आपकी चोट लगने का योग है। कहीं ना कहीं पत्नी के साथ बड़े स्तर का मनमुटाव आपका हो सकता है, टेंशन तनाव का माहौल बन सकता है। शनि देव की दृष्टि यहाँ से चौथे स्थान पर आपके रहेगी। भूमि, भवन, वाहन, यदि आप कोई ज़मीन खरीदना चाहते हैं तो सोच समझ करके चिंतन मनन और मंथन करने के बाद ही आप कागजों पर साइन करें। बहुत विचारपूर्वक किसी को पैसा दे, अपना वाहन किसी को उधार मांगा हुआ ना दें, अन्यथा किसी भी दुर्घटना का सामना आपको करना पड़ सकता है। साथियों, यहाँ से शनिदेव का, अगर आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव कमजोर स्थिति में है तो शनि के उपाय वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। अब बात कर लेते हैं मिथुन लगन एवं राशि वाले जातकों की। मिथुन लगन से शनिदेव अष्टम और नवम भाव के स्वामी होकर नवम भाव में गोचर करेंगे। यह अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। साथियों, नौवां स्थान आपका भाग्य स्थान है। जिन कामों को आपने बहुत लंबे समय से सोच रखा था लेकिन आपके काम नहीं हो पा रहे थे, सारे के सारे आपके काम रनिंग में आ जाएंगे। जो लोग आपसे मुंह फेर करके चलते थे वह भी आपको आपके अपने हो जाएंगे, आपको सहायता करेंगे, आपको हेल्प करेंगे, कोऑपरेट करेंगे। शनिदेव के भाग्य स्थान में स्वग्रही होकर गोचर कर आपका भाग्य चमक उठेगा। आप अगर बेरोजगार हैं तो आपको रोजगार की प्राप्ति होगी, आपका रोजगार पहले से है तो करोड़ों गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन यहाँ से शनि की दृष्टि आपके इनकम पर रहेगी। बहुत फायदा होने के साथ साथ कुछ जगह से आपका पेमेंट आते आते रुक सकता है, इसमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। उपाय आपको बताऊंगा। यहाँ से शनिदेव की दृष्टि आपके पराक्रम स्थान पर रहेगी, यह भी बहुत बढ़िया नहीं है। आपके भाई बहनों के लिए यह बहुत अच्छा नहीं होगा। साथियों, कुल मिलाकर के बात यह है कि वृषभ और मिथुन दोनों के लिए शनि का यह गोचर भाग्य उदय करने वाला होगा। कुछ छोटी मोटी बातों को छोड़ दें तो यह गोचर भाग्य उदय करने वाला होगा। बात कर लेते हैं, देखिए शनि, राहु और केतु, इन तीनों के जो अधिष्ठात्री देवता हैं वह भैरव जी महाराज। तो ओम बम बटुकाय नमः इस मंत्र का आप शनिवार के दिन एक घंटा, बाकी रोजाना दस से पंद्रह मिनट जाप करें तो निश्चित रूप से शनि का यह गोचर काल आपके लिए बहुत बढ़िया जाएगा। शनिवार के दिन प्रातःकाल सूर्योदय से लेकर के एक घंटे बाद तक ओम सम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का भी जाप करें। शनिवार के दिन शनिदेव के मंदिर में उड़द और चावल की खिचड़ी बनाकर गरीब लोगों में वितरण करने से भी आपको बहुत बेहतर फल प्राप्त होंगे। साथियों, वृषभ एवं मिथुन दोनों लगन एवं राशि वालों के लिए यह गोचर तब ज़्यादा बेहतर हो जाता है। तब शनिदेव आपकी जन्म कुंडली में पहले से योग कारक हैं। अच्छे ज्योतिषी की सलाह से एक नीलम रत्न ज़रूर धारण करें, क्योंकि यह रत्न इस गोचर काल में आपको करोड़ों अरबों रुपए दे करके जा सकता है। गजब की आपकी तरक्की हो सकती है, कमाल का आपका एक जीवन का वातावरण बन सकता है। क्योंकि नीलम रत्न दोनों ही राशियों के लिए भाग्य रत्न है। साथियों, नीलम रत्न वैसे तो मेष, वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ, ये सात राशि एवं लगन वाले जातक पहन सकते हैं, लेकिन आज की हमारी चर्चा वृषभ एवं मिथुन वाले जातकों को लेकर के है। मैं कामना करता हूँ शनिदेव का यह गोचर आपके लिए शुभ हो। जल्दी ही मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में कोई शानदार सी जानकारी लेकर, वह भी मुस्कुराते हुए ऐसे। तब।